Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello everyone, my name is Mohammad Ahsan. आज की वीडियो में हम बात करेंगे English के मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस के बारे में। ये ज़्यादातर Pakistan Navy के पेपरों में देखे गए हैं। अब वो पेपर ख्वाह सिविलियंस का हो या यूनिफॉर्म पर्सनस का हो, टेक्निकल सेलर, naval police और बाकी udc, LDC, it means कि जो भी सिविलियन है या यूनिफॉर्म है, दोनों के पेपर्स में ये मोस्टली क्वेश्चंस देखे गए हैं। तो ये वीडियो बनाने का मकसद भी यही था कि ताकि आपके साथ ये क्वेश्चंस भी शेयर करूँ और जिन बच्चों के English का पार्ट होता है वो आसानी से कवर हो सके। तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी बहुत सी वीडियोस आपको डेली बेसिस पे इंशाल्लाह मिलती रहेंगी। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, लेट्स स्टार्ट। अच्छा, ये देखें यहाँ से छब्बीस नंबर क्वेश्चन से ये स्टार्ट है। तो पच्चीस क्वेश्चन जो वर्बल बेस्ड थे, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन थे, उन पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है, वो मैंने चैनल पे अपलोड कर दिया, उसे आप देख सकते हैं। ये जो पंद्रह से सोलह क्वेश्चन होंगे ये सिर्फ English बेस्ड क्वेश्चन है, मतलब जो English का पार्ट होता है उसको कवर करने के लिए। अब इस क्वेश्चन को देखें कि पहला क्वेश्चन देखते हैं, it has been continuously been dash since morning. अब जहाँ पे सिंस लग जाता है या बीन लग जाता है तो वो बेसिकली कंटिन्यूस परफेक्ट टेंस होता है। तो अब इसमें सिंपल आपने हमें कंटिन्यू का कहाँ से पता चला, हैज़ लगा हुआ है और बाकी सिंस और फॉर जहाँ पे लग जाता है वो परफेक्ट का जुमला बन जाता है। तो इस वजह से इसके अंदर I N G हमेशा लगता है, तो इसका आंसर होगा रेनिंग। उसके बाद they had already reached when it. अब ये देखें कि ये भी टेंस का जुमला दे दिया है, जहाँ भी हैड लगता है वो बेसिकली पास्ट परफेक्ट टेंस होता है। और दूसरा इसमें तीसरी फॉर्म रीच्ड की लग गई, तो ये भी आइडेंटिफिकेशन है कि ये टेंस का जुमला है, टेंस का क्वेश्चन है। और दूसरा इसके अंदर ये परफेक्ट पास्ट परफेक्ट की बात कर रहा है, तो इसका भी जवाब होगा रेंट। ठीक हो गया। उसके बाद आगे चलते हैं, I would not any one. अब बेसिकली यहाँ पे वो पूछता है कि हेट है, हेटेड है, हेटिंग है, टू हेट है। क्वेश्चन नंबर उनतीस की to design and different dash each other, कि ये जो डिजाइन जब डिफरेंस की बात की जाती है तो जाहिर बात है वो कंपैरिजन कर रहा है एक दूसरे के साथ, तो वहाँ पे फॉर लगता है, क्योंकि एक दूसरे के साथ जहाँ भी कंपैरिजन की बात आती है वहाँ पे फॉर लगता है। उसके बाद तीस नंबर है good citizen always abide dash the law, क्योंकि लॉ और अबाइड जहाँ पे भी ऑर्डर फॉलो किया जाता है वहाँ पे बाय लगता है, बाय the law. इकतीस नंबर क्वेश्चन देखें, ही prefer tea dash coffee. इसका बेस्ट आंसर है डी। क्यों? क्योंकि टू कॉफी, कॉफी के ऊपर इसको प्रेफरेंस देता है चाय को। तो she goes to school dash a bus. अब वो बस पे किस तरह स्कूल जाती है, तो बाय अ बस। अब क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखें, चूज द करेक्ट स्पेलिंग। अब यहाँ पे जो वर्ड बनता है बेसिकली ये लेफ्टिनेंट की स्पेलिंग पूछ रहा है, तो लेफ्टिनेंट के स्पेलिंग ये याद कर लीजिएगा, ये अमूमन पेपर में क्वेश्चन देखा गया है Pakistan Navy के। फाइंड द करेक्ट वर्ड। अब ये बेसिकली जो वर्ड की उसने करेक्शन दी है ये एग्जीक्यूट वर्ड है, जो करेक्ट ये कोई भी कंस्ट्रक्शन करनी होती है वो है। तो ये बेसिकली एग्जीक्यूट के स्पेलिंग एक्चुअल ये है, इनको याद कर लीजिएगा। चूज द करेक्ट स्पेलिंग। अब यहाँ पे बेसिकली वर्ड कॉमर्स है, तो कॉमर्स के जो करेक्ट स्पेलिंग है वो बी है। उसके बाद 36 नंबर पे है sir Ehsan is dash resource person. अब यहाँ पे एन लगेगा या ए लगेगा, ये दो तो कंफर्म नहीं लगेंगे, तो यहाँ पे होगा ए, बी इसका बेस्ट आंसर है क्योंकि आ होता है यहाँ पे। Safdar is dash honest man, honest के साथ हमेशा एन लगता है, तो यहाँ पे बी आएगा। उसके बाद ये आगे उसने स्पेलिंग की अंदर से एक पार्ट छोड़ दिया है, तो ये बेसिकली वर्ड बनता है प्लेयर, प्लेयर आरामदेह, तो इसका यू उसने मिस किया हुआ है अंदर से, यू लगेगा। उसके बाद ये वर्ड है कमांडर, तो स्पेलिंग उसने छोटे छोटे छोड़ दिए थे अंदर, तो यहाँ पे C O double M A N D E R लगता है, ए और डी इसके फिल इन ब्लैंक्स में आएगा। उसके बाद ये Pakistan Navy का एब्रीविएशन है, तो ए और वी सी इसका ऑप्शन है, बेस्ट ऑप्शन। इसी तरह 41 की बात करें, teacher said to student concentrate on study, कि अब टीचर स्टूडेंट से कहती है कि अपनी स्टडी पे फोकस करो। द टीचर एडवाइस, अब ये काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हैं, अब इसमें से जो बेसिकली ठीक है वो आपने यहाँ पे फिल करना है। तो इसका जो बेस्ट, क्योंकि ये बेसिकली डायरेक्ट एंड डायरेक्ट का उसने सेंटेंस दिया हुआ है, तो ये पहले वाला जो है वो बेस्ट है क्योंकि टीचर उसको एडवाइस करती है कि स्टडी पे फोकस करो। अब उसके बाद क्वेश्चन नंबर 42 देखे, people dash quality do not gossip all the time. अब मतलब कि जो लोगों की क्वालिटी होती है कि मतलब टाइम ज़ाया नहीं करते। अब कौन से लोग होते हैं, ऑफ पीपल ऑफ क्वालिटी, कि लोगों की ये क्वालिटी होती है, फॉर लोगों के लिए नहीं होती, तो लोगों की ये क्वालिटी होती है, ऑफ लगता है। अब 44 है, in exam Safdar is working hard, what is noun. अब यहाँ पे बेसिकली पार्ट ऑफ स्पीच का वो पूछ रहा है, तो नाउन कौन सा होता है, तो सफदर बेसिकली इसके अंदर नाउन है, नाउन किसी जगह शहर उसको कहते हैं। और उसके बाद 45 है लाइव। अब ये बेसिकली अपोजिशन वाले वर्ड्स आ गए हैं, जैसे लाइव है तो इसका डाई होगा, जिंदा है या मरा हुआ है, क्योंकि अपोजिशन वाला वर्ड है। इसी तरह फ्रीज है और इसका आएगा, मतलब फ्रीज कहते हैं जमे हुए को, और इसका होगा मेल्ट, मतलब पिघला हुआ। तो ये बेसिकली English के पार्ट थे। अभी से जो मेरी नेक्स्ट वीडियो होगी वो इंशाल्लाह पूरी कंप्लीट मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस है, उसमें भी मैं तकरीबन आपसे 25 से 30 क्वेश्चन शेयर करूंगा मैथमेटिक्स के, जो मोस्ट पेपर में रिपीटेड होते हैं intelligence test के। तो नेक्स्ट वीडियो तक खुदा हाफिज़। लेकिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें।